थाना अंतर्गत पसिया गाँव में दो अपने सगे भाई में जमीन को लेकर तनाव चल रहा था, जिसका रुख आज खतरनाक अख्तियार कर लिया और दोनों भाइयों में मारपीट के साथ गोलीबारी चल पड़ी, जिसमें गोली लगने से एक महिला की घटनास्थल पर ही मौत हो गई और दो बुरी तरह से घायल हो गए। घायल को फौरन उठाकर मधुपुर रेफरल हॉस्पिटल पहुँचाया गया, जहाँ एक की हालत नाजुक देख देवघर सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया। घटना की खबर मिलते ही एसडीपीओ श्री वशिष्ठ नारायण सिंह, इंस्पेक्टर मनोज कुमार मल्लिक दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुँचे और पूरे मामले की तहकीकात में जुट गए। वहीं खबर मिलते ही झामुमो विधानसभा प्रभारी हफीजुल हसन, मधुपुर नगर परिषद के उपाध्यक्ष जियाउल हक उर्फ टार्जन भी घटनास्थल पर पहुँचे और घायलों के घायलों को सीधे हॉस्पिटल पहुँचाया गया। इस बाबत मधुपुर एसडीपीओ श्री वशिष्ठ नारायण सिंह ने बताया कि मधुपुर थाना के अंतर्गत पसिया गाँव में दो अपने सहोदर भाई गुलाब शेख और हबीब शेख के बीच आपसी जमीन को लेकर तनाव हुआ, जिसमें हबीब शेख की तरफ से गोलीबारी चली, जिसमें गोली लगने से गुलाब शेख की पत्नी जुलेखा खातून 50 वर्षीय की घटनास्थल पर ही मौत हो गई और गोली लगने से गुलाब शेख और ईना शेख जख्मी हो गए, जिसके इलाज के लिए मधुपुर रेफरल हॉस्पिटल पहुँचाया गया। एक की हालत नाजुक देख देवघर सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया। मामले की पूरी तहकीकात की जा रही है। घटनास्थल से खोखा बरामद की गई है। जाँच के बाद पूरा मामला सामने आएगा।
मधुपुर थाना अंतर्गत ग्राम पसिया में आज दोपहर में गुलाब शेख और हबीब शेख दोनों आपस में सहोदर भाई हैं। इन लोगों के बीच ज़मीन संबंधित आपस में पूर्व से विवाद चलते चला आ रहा है। इसी लड़ाई झगड़ा के क्रम में जो है आज दिन में जो है गुलाब शेख और उसकी पत्नी और उसके लड़के को सिराज शेख के द्वारा जो है गोली मारी गई है, जिसमें में महिला की मृत्यु घटनास्थल पर ही हो गई। दो जख्मी है जो खतरे से बाहर है, जिन्हें उच्चतर इलाज के लिए देवघर सदर अस्पताल भेजा गया है।
और सर खोखा वगैरह कुछ बरामद हुई?
अभी कुछ खोखा बरामद हुई है और जख्मी के द्वारा बताया गया कि चार पाँच गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी है।